हेलो फ्रेंड्स, फल और सब्जियों का रस हमेशा से ही स्वास्थ्य विशेषज्ञों का पसंदीदा रहा है। कोई भी चिकित्सक बीमारी और कमज़ोर व्यक्तियों को फल या सब्ज़ी खाने या उसके रस को पीने की सलाह देते हैं, मगर पोषक तत्वों से युक्त फल और सब्जियों के रस का सेवन एक स्वस्थ व्यक्ति भी कर सकता है, क्योंकि स्वास्थ्य से जुड़े इसके कई फायदे हैं। ये न सिर्फ शरीर को पोषक प्रदान करता है, बल्कि बीमारियों से लड़ने में भी हमारी मदद करता है। इसके अलावा कई वैज्ञानिक रिसर्च में पाया गया है कि फल व सब्जियों के रस बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करने में भी मदद करते हैं। यह इस वीडियो में आपको खास चार फल व सब्जियों के रसों के बारे में बताएंगे जो सस्ते और सेहतमंद भी है। अनार का जूस। अनार में पॉलीफिनॉल्स जैसे एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं, जो सूजन को कम करने, कैंसर से लड़ने और हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने में मदद कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त यह उम्र से जुड़ी बीमारियों को कम करने में भी मदद करते हैं। अनार माइटोकॉन्ड्रियल प्रक्रिया को स्वस्थ रखने में मदद कर सकती है, जो कि उम्र संबंधी समस-, स्वास्थ्य समस्याओं से जुड़ा होता है। गाजर का जूस। गाजर के जूस में कई ऐसे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपकी उम्र के अनुसार आपके स्वास्थ्य को लाभ पहुंचा सकते हैं। जैसे गाजर में ल्यूटिन नामक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो आँख और मस्तिष्क को बेहतर बनाने में मदद करता है। इसमें बीटा कैरोटीन भी अधिक मात्रा में होता है, जो एक एंटीऑक्सीडेंट है जिसे आपका शरीर विटामिन ए में परिवर्तित करने के लिए उपयोग कर सकता है। चुकंदर का जूस। बहुत कम लोग ऐसे हैं जिन्हें चुकंदर खाना पसंद होता है, क्योंकि इसका स्वाद कसेला होता है, मगर चुकंदर का जूस उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करने में बहुत अधिक फायदेमंद है। रेडॉक्स बायोलॉजी के एक अध्ययन में पाया गया है कि चुकंदर का जूस पीने वाले व्यक्तियों में एक विशिष्ट प्रकार के बैक्टीरिया प्रमुख रूप से पाए जाते हैं, जो वेस्क्यूलर और कॉग्निटिव हेल्थ को बेहतर रखते हैं। Wheatgrass juice. दूब घास का जूस का स्वाद बहुत कसीला होता है। यह एक Anti Aging ड्रिंक होता है। व्हीट ग्रास में क्लोरोफिल की मात्रा बहुत अधिक होती है। यह वह यौगिक है जो पौधों को हरा भरा बनाता है। क्लोरोफिल में शक्तिशाली एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो बीमारी के जोखिम को कम करने और वृद्ध वयस्कों में स्वास्थ्य में सुधार करने में मदद कर सकते हैं। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.